एक इतना बड़ा दरपन काच इतना बड़ा दरपन जिसमें मुझ देखते हो मुख इतना बड़ा दरपन लिया आजकल तो फेशन की बंदरवाल होती है दरवाजे पर बंदरवाल लोग लगाते हैं कई मोती की लगा रहे तो पहले जो बंदरवाल होती थी उस बंदरवाल मे कई कई शहरों में जैसे काशी साइट में तो आज भी जो बंदरवाल मिलती है उत्तर प्रदेश में और चलो तो गुजडाक में तो उसमें इतने बड़ बड़े काच लगे रहते हैं दरपन उसका क्या मुलता क्या है श्यू महापुराण की कथा करती है दरपन इतना बड़ा ले लो बंदरवाल अगर दरपन वाली नहीं तो इतना बड़ा दरपन लो हनमान जी के मंदर में जाकर क्योंकि हनमान संकर का ही उतार है हनमान जी के मंदर में जाकर हनमान जी के उल्टे पाउं का थोड़ा सा सिंदू चरण का थोड़ा सा सिंदू एक कागज में लेकर आ जाए और हनमान जी के छोटे भाई हनमान जी छे भाई हैं उसमें गती मान हनमान जी के छोटे भाई गती मान का नाम लो और गती मान का ना ना दो सिंदूर से तृषूल बना कर उस दरपन को घर के बाहर या धर्वाज पर इसको लगा दी जी महाराजी केवल संकर का इस्ठमर्ण करकर गतिमान का नाम लेकर हनमान के उल्टे पम का सिंदूर का त्रिशूल बना कर जो दरपन को लगा देता है आपको एक महीने के अंदर अंतर मालूम पर जाएगा कि पिछले जो महीने निकले हैं उस महीने का अंदाजा लगाना कि घर में लोग किते बिमार पड़ते थे और इस दरपन को लगाने के बाद बिमारी कम होई कि नहीं होई नहीं हो कम तो ठंडा कर देना क्या जा रहा है पर करके जरूर देखना विश्वास रख कर करोगे भगवान शिव का अनमोदर करकर भगवान शंकर पर विश्वास रख कर करोगे तो बिमारी घेर नहीं सकते अकाल मृत्य हो मरे जो काम करे चंडाल का काल उसका क्या विगाड़े जो भग्त हो महा काल का संकर की अराधना करने वाला शिव का इस्मन करने वाला शिव का निवेधन करने वाला शिव अर्चना में डूबने वाला शिव का अनमोदन करने वाला कभी दुखी नहीं हो साहिए